Meri rah ka roshan sitara ho tum। इस नावल को तहरीर किया है Sana Zafar ने। ये तुम क्या कह रही हो? उसके इर्द गिर्द जैसे धमाके हो रहे थे। वो आंखें फाड़े हैरत से उसे ऐसे देख रहा था जैसे वो पागल हो गई हो। उसके नज़दीक तो ये पागलपन ही था। वो चंद लम्हों के एवज़ उससे ज़िंदगी भर का सौदा कर रही थी। कैसी अनहोनी बात थी। हज़ारों लड़कियां उसकी ज़िंदगी में आई और गईं। चंद घंटों के साथ के सिवा कभी किसी ने कोई डिमांड ना की थी। आज वो अगर उसके साथ थी तो कल किसी और के साथ। चंद दिनों के साथ के बाद वो उनकी शक्ल तक भूल जाता था। वो बाखुशी उसकी रातों को रंगीन बनाने आती और वो हमेशा के लिए उन्हें टिश्यू पेपर की मानिंद उन्हें ज़िंदगी से निकाल फेंकता था। लेकिन ये कौन थी, क्या थी और ऐसा क्यों चाह रही थी? मैं ठीक कह रही हूँ, मैं ज़ानिया कहलवाना नहीं चाहती। जानते हो, दुनिया में एक कुंवारे ज़ानी की सज़ा सौ दरे और शादीशुदा ज़ानी की सज़ा सरेआम संगसार करना है, और इस सज़ा के मुतामिल मैं नहीं हो सकती। जानती हूँ अब ऐसी सज़ाएं कोई नहीं देता, लेकिन मेरा ज़मीर, मेरा अंदर हर लम्हा उठते बैठते मुझे सौ सौ कोड़े लगाएगा। ये अल्लाह की तजवीज़ करदा सज़ाएं हैं जो कि उसके प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का हुक्म मानकर मुसलमानों पर आयद की हैं। वो लड़खड़ाकर सोफे पर बैठ गया। वो एक शौक की सी कैफियत में उसे देख रहा था। तुम अगर मुझसे निकाह कर लोगे तो मैं इस हरामकारी से बच जाऊंगी। तुम अपनी हवस पूरी करके मुझे उसी वक्त तलाक दे देना। मैं उसी वक्त चली जाऊंगी। चुपचाप अपनी हर रुसवाई को गले लगा लूँगी, लेकिन गुनाहगार तो ना कहलाऊंगी। दुनिया का चंद रोज़ अजाब तो काबिल बर्दाश्त है, लेकिन आखिरत का हमेशा रहने वाला अजाब बहुत सख्त है। तुम नहीं जानते कि तुम मेरे महरम बाप के बाद मेरी ज़िंदगी में आने वाले पहले नामहरम मर्द हो जिसने मुझे इस तरह बेपर्दा देखा है। मेरे बाप ने भी आज तक मेरा खुला सर नहीं देखा। मेरा एक बाल ही कभी उनकी नज़र पड़ी। हम तीनों बहनों के चेहरों को सिवाय हमारे बाप के कभी किसी ने नहीं देखा। मैं समझती थी कि मेरी ज़िंदगी में आने वाला दूसरा मर्द मेरा महरम ही होगा, जिसे मैं पूरी ईमानदारी के साथ अपने वजूद की अमानत सौंप कर शांत हो जाऊंगी कि उसकी अमानत पूरी हिफाजत के साथ उस तक पहुंच गई। लेकिन लेकिन वो दोनों हाथों में मुँह छुपाकर फूट फूट कर रो दी। तुम इस हराम कारी को जायज़ बनाकर अपनी हविस पूरी कर लो, मैं कोई मज़ाहमत नहीं करूँगी। दुनिया की नज़रों में जितनी भी मायूब ठहराई जाऊँ, लेकिन अपनी नज़रों में गिरना नहीं चाहती। अपनी नज़रों से गिरकर ज़िंदा रहना बहुत दुश्वार है। मैं जानती हूँ ऐसा करके मैं अपनी बहनों के लिए घड़ा खोद रही हूँ। मेरे शरीफ और दीनदार बाप का सर दुनिया के सामने झुक जाएगा, लेकिन उसके बरक्स रोज़े महशर वो भी फ़ख्र से सर उठाकर जन्नत में दाखिल होंगे और मैं किसी के सामने शर्मसार नहीं होंगी कि मैदान हश्र में मेरे किरदार की पाकीज़गी का गवाह ख़ुद मेरा खुदा होगा। वो बोल रही थी और वो साकत जामत बैठा था। उसकी खून छलकाती रंगत लट्ठे की मानिंद सफ़ेद पड़ चुकी थी। हालत ऐसी के काटो तो बदन में लहू की बूंद भी ना हो। हाँ, तुम अभी और इसी वक्त मुझसे निकाह कर लो, मैं तुम्हें अपना सब कुछ सौंप दूँगी। तुम अपनी हविस पूरी करके मुझे फ़ौरन ही तलाक दे देना। बस तुम मुझे ज़ानिया मत बनाओ, मुझे खुदा के सामने शर्मिंदा होने से बचा लो, प्लीज़। वो पलट कर फिर फरियाद करने लगी। तुम हलाल और हराम के फ़र्क को नहीं पहचानते, लेकिन मैं जानती हूँ। Shut up, just shut up, चली जाओ यहाँ से, चली जाओ। मुझे कुछ नहीं चाहिए, जाओ यहाँ से। वो गैर मरई नुक्ते पर निगाह जमाए बोल रहा था और उसकी आवाज़ उसे गहरे कुएँ से आती हुई सुनाई दी। वो हैरत और बेयकीनी से उसे देखने लगी। मैंने कहा ना चली जाओ यहाँ से। उसने कहने के साथ ही साइड पर रखे टेलीफोन का रिसीवर उठा लिया, जबकि निगाहें अभी भी एक ही मरकज़ पर जमी थीं। वो उसकी तरफ नहीं देख रहा था, लेकिन उसे आज़ादी का मसरदा सुना रहा था। तमाम दरवाजे खोल दो और इसे जाने दो, कोई इसे ना रोके। उसने हुक्म जारी करके रिसीवर उंडेल कर रख दिया। वो हैरतों का जहाँ चेहरे पर सजाए अभी भी उसे देख रही थी। जाओ, तुम्हारे लिए तमाम दरवाजे खुले हैं, कोई तुम्हें नहीं रोकेगा। उसने डगमगाते कदम उठाए धीरे धीरे, डरते डरते गैर यकीनी अंदाज में सोफे पर पड़ा अपना गाउन उठाया तो उसके नीचे ही उसकी किताबें बैग रखा था। उसने जल्दी से गाउन पहनकर अबाया ओढ़ा और किताबों को सीने से लगाकर दरवाजे की जानिब बढ़ी, लेकिन फिर याद आने पर पलटकर अपने जूते पैरों में फंसाए लरसते हाथों से हैंडल पर हाथ रखकर उसे घुमाया, जैसे उसे यकीन हो कि वो नहीं खुलेगा, लेकिन वो खुलता चला गया।
उसने पलटकर उसे देखा, जो अब अपनी आंखों पर हाथ रखे निढाल पड़ा था। उसने गर्दन मोड़कर सामने देखा और फिर बाहर निकलकर भागी तो फिर पलटकर नहीं देखा। उसे किसी ने ना रोका था। इतनी बड़ी कोठी की भूल भुलैयों में भटकती आखिरकार वो गेट तक पहुंच गई और तेज़ी से भागते हुए गेट अबूर कर गई। कमरे से बाहर निकलकर गेट तक पहुंचने तक उससे कोई ज़ीरो ना टकराया था। काफ़ी दूर तक भागते रहने के बाद वो कभी चलने लगती और कभी भागने लगी, लेकिन धीरे धीरे उसकी हिम्मतें जवाब दे रही थीं। वो एक दरख्त के साय में गिरने के अंदाज में बैठ गई और अपना धोखनी की तरह चलता सांस बेहाल करते हुए बैग और किताबों के साथ मौजूद दस्ताने मोमी हाथों में चढ़ाए और सॉक्स पहनकर दोबारा जूते पहनती खड़ी हो गई। सामने से आते रिक्शे को हाथ देकर उसे रोका और एड्रेस बताकर बैठ गई। कलाई पर बंदी घड़ी में टाइम देखा तो साढ़े बारह हो चुके थे। वो सुबह साढ़े सात बजे घर से निकली थी, यानी तकरीबन चार घंटे वो उस शख्स की कैद में रही। वो दुआ कर रही थी कि घर पहुंचने पर उसका किसी से सामना ना हो, लेकिन रक्षी आपी ने उसे कॉरिडोर से गुजरते देख लिया था। अरे एनी, आज तुम बहुत जल्दी आ गई। हाँ वो आपी, मेरी तबीयत ठीक नहीं, मैं अपने कमरे में आराम करूंगी, प्लीज़ मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे। क्या हुआ तबीयत को? चाय बनाऊं तुम्हारे लिए? नहीं प्लीज़, मुझे कुछ नहीं चाहिए। वो कहती तेज़ तेज़ कदम उठाती अंदर चली गई। उसने कमरे में कदम रखते ही दरवाज़ा बंद करके चटखनी चढ़ाई थी। आह, जल्दी आ गई हूँ, मुझे तो लगता है सदियां बीत गईं इस गलाज़त भरी कैद में। उसने गहरी गहरी सांस लेते खुद को गांव से आज़ाद किया और सर थाम कर बेड पर बैठ गई। बार बार नम होती आंखों को साफ करती, जैसे वो रोना ना चाहती थी। वो बिस्तर पर चित लेटी छत को घूरने लगी। तमाम मनाजिर किसी फिल्म की तरह उसकी आंखों के सामने चल रहे थे। उसने सख्ती से आंखें बंद कर लीं, लेकिन वो तमाम मनाजिर तो उसकी दिमाग की स्क्रीन पर नमूदार हो रहे थे। वो अपनी चीखों का गला घोंटती फूट फूट कर रो दी। वो अपनी अब तक की ज़िंदगी में कभी इतना ना रोई थी जितना वो आज रो चुकी थी, और शायद आने वाले दिनों में भी अब उसे यही काम करना था। उसे किसी तौर भी चैन नहीं आ रहा था। अपना वजूद पर एक आग की तरह दहकते लम्स का एहसास ही अपने वजूद पर एक आग की तरह दहकते लम्स का एहसास ही उसे कचोके लगा रहा था। वो फ़ौरन उठी और वार्डरोब से कपड़े निकालकर बाथरूम में घुस गई। तकरीबन आधा घंटा लगाया था उसने बाथरूम में, लेकिन एक एहसास जो उसके वजूद से चिमट कर रह गया था वो उससे किसी तरह निजात ना पा सकी थी।
वो जाए नमाज बिछाए अपने खुदा के हुजूर हाजिर हो गई। नफिल अदा किए आंसू थे कि टूट टूट कर उसकी गोद में गिर रहे थे। वो लब बस्ता अपने रब के सामने हाथ उठाए बैठी थी। एक बार फिर वो बेइख्तियार ही सजदे में गिर गई। या अल्लाह, तू कितना रहीम करीम है, तेरी रहमतों की हद नहीं। मैं तेरा शुक्र अदा कैसे करूं कि तू गलाज़त के ढेर में से मेरे दामन पर कोई दाग लगे बिना मुझे वहाँ से निकाल लाया। या अल्लाह, मैं तेरी गुनाहगार बंदी, तेरा शुक्र अदा करने से आजिज़ हूँ। मेरे परवरदिगार, कि तूने मेरी इज़्ज़त पामाल होने से बचा ली। वो ना जाने कितनी देर सजदे में सिर रखे पड़ी रही कि उसकी समझ में ना आता था कि किस तरह कौन सा तरीका ऐसा हो कि वो अपने रब की रहमतों का शुक्र अदा करे। उसका बस चलता तो शायद अब वो कभी अपना सर, जो ना जाने कितनी देर से सजदे में रखे रो रही थी, ना उठाती, लेकिन दरवाजे पर होती दस्तक उसे ऐसा करने पर मजबूर कर रही थी। क्या कर रही थी तुम? कितनी देर से दरवाज़ा बजा रही हूँ, मैं तो परेशान ही हो गई थी। कुछ नहीं आपा, नमाज अदा कर रही थी। उसकी भारी आवाज़ और उसका चेहरा देखकर वो चौंक गई। क्या हुआ है तुम्हें? रोती रही हो? रक्षी बता रही थी तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। वो फिक्रमंदी से बोली तो वो थक कर बिस्तर पर बैठ गई। बस आपा, एक बहुत बड़े हादसे से बचकर आई हूँ। उसके लहजे में सदियों की थकन थी। खुदा खैर करे, उन्होंने दिल थाम लिया। क्या हुआ था? कहीं चोट तो नहीं आई? वो उसे टटोलने लगी। नहीं आपा, खुदा ने बड़ा रहम किया है। उसने अपना सर उनकी गोद में रख लिया, लेकिन रूह पर ऐसे गहरे घाव लगे हैं कि वो सोच कर रह गई और आंसू टूट टूट कर उनकी कमीज़ का दामन भिगोने लगे। या खुदा तेरा शुक्र है, ये आए दिन के एक्सीडेंट खुदा की पनाह। अच्छा लो तुम ये चाय पियो। उन्होंने उसके बाल सहलाते हुए उठाना चाहा। नहीं आपा, जी नहीं चाह रहा। आप बस मुझे अपनी गोद में सुला दें और मुझे यकीन दिलाएं कि मैं आपके पास अपनों के दरमियान हूँ। मुझे सुला दें आपा। वो आंखें मूंदे जैसे गुनूदगी में बोल रही थी। आपा ने उसके बालों में धीरे धीरे उंगलियां चलानी शुरू की और साथ ही उस पर सूरह फातिहा का दम पढ़ पढ़ कर फूंकने लगी। उनके ख्याल में यही था कि कोई खौफनाक एक्सीडेंट उनकी हस्सास सी बहन के हवासों पर मंजमद हो गया है, इसलिए वो घबरा गई है। लेकिन रात तक वो तेज़ बुखार में फिनक रही थी। होश खुर्द से बेगाना अपने बिस्तर पर पड़ी थी।
और फिर पूरा एक हफ्ता उसने इसी आलम में गुजारा। अनथक तीमारदारी और इलाज के पंद्रह दिन बाद उसके बुखार का कुछ जोर टूटा था, लेकिन अभी तक सीने में दहकता अलाव कम होने में न आ रहा था। अपने वजूद पर मजबूत गिरफ्त के एहसास से उसे अपने जिस्म से आग की लपटें उठती महसूस होती थी। आपा आपा प्लीज़ मुझ पर पानी डालें, मेरे जिस्म पर आग लगी है आपा, इसे बुझा दें। वो हिजियानी अंदाज में बोली। वो अभी तक हॉस्पिटल के बेड पर थी। हटें हटें, मुझे नहाना है। नहीं मेरी जान, डॉक्टर ने अभी मना किया है। वो उनको, वो इनके पकड़ते पकड़ते भी बेड से नीचे गिरकर रोने लगी। आपा अपना हिजाब दुरुस्त करती कमरे से बाहर आ गई और एक वो वजूद के जिसे वो साकत व जामत छोड़ आई थी, न जाने कितने घंटे गुजर जाने के बाद भी उसी जगह बेहिस व हरकत बैठा था। उसका दिमाग अभी तक धमाकों की जद में था और उसके दिमाग के तमाम खलियों के परखचे उड़ गए थे। उसके सोचने समझने की तमाम सलाहियतें मफकूद हो चुकी थी। बस याद थी तो दिमाग के खाली गुंबद में गूंजती एक ही आवाज़ थी, हराम और हलाल, हराम और हलाल क्या है, हराम और हलाल। शेरदाद ने जब देखा कि सारा दिन गुजर जाने के बाद भी साहब कमरे से बाहर ना आया था तो वो खुद ही दस्तक देकर अंदर चला आया। वो सोफे पर बैठा सर उसकी बैग से टिकाए आंखें खोले छत को घूर रहा था। उसके चेहरे पर छाए ना समझ में आने वाले तासुरात से खाइफ होकर वो उसे पुकार बैठा, साहब खाना लाऊं आपके लिए? लेकिन इस बेहिस वजूद में कोई जंजबिश ना हुई तो उसने फिर पुकारा। नाकामी की सूरत में उसने शाने पर हाथ रखकर हिलाया। उसने ज़रा सा सर ऊंचा किया और खाली खाली नज़रों से उसकी जानिब देखा। साहब खाना लाऊं? नहीं शेरदार नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, वो गुमसुम कैफियत में बड़बड़ाया। साहब आपकी तबीयत तो ठीक है? उसने मुतफक्किर लहजे में पूछा। शेरदार मुझे एक बात बताओगे? शेरदार एक मजबूत जिस्म का मालिक था, ऊंचा लंबा चौड़ा। उसको देखते ही उसकी ताकत का अंदाज़ा लगाया जा सकता था। नस्लन वो पठान था, लेकिन बरसों से इस शहर में रहने की वजह से उसके लहजे में काफ़ी हद तक तब्दीली आ चुकी थी।
कहिए साहब, ये गुनाह और सवाब क्या है? हलाल और हराम में क्या फ़र्क है? दुनिया और आखिरत की सज़ाएँ क्या हैं? शेरदार बताओ मुझे, आखिर तुम्हें तो ये सब किसी ने बताया होगा। तुम मुझे बताओ। मुझे तो आज तक किसी ने गुनाह और सवाब के मुतालिक नहीं बताया। हलाल और हराम का फ़र्क किसी ने नहीं समझाया। तुम मुझे बताओ, ये सब क्या है? वो अब भी छत पर नज़रें जमाए धीरे धीरे ख्वाब आ गई लहजे में बोल रहा था और शेरदार हैरत से आंखें फाड़े उसे देख रहा था। शेरदार, ये सब तो माँ बाप बताते हैं अपने बच्चों को, लेकिन मेरे माँ बाप ने ये सब नहीं बताया मुझे। यकीनन तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें बताया होगा। वो एक झटके से सीधा हुआ। मुझे बताओ शेरदार, मुझे बताओ। वो अचानक ही उठकर उसे शानों से पकड़कर झंझोड़ने लगा। बताओ मुझे, औरत क्या है? उसकी इज्जत क्या है? अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्द और औरत पर कौन कौन सी हुदूद मुतय्यन की हैं? तुम मुझे बताते क्यों नहीं? हलाल और हराम में क्या फ़र्क है? शेरदार मुझे बताओ, वरना मैं पागल हो जाऊंगा। वो सर थाम कर धीरे धीरे बैठ गया। शेरदार ने पानी का गिलास भरकर उसके होंठों से लगाया। साहब, पानी पियो। वो परेशान था कि क्या हुआ था उसके साहब को। वो बरसों से उसका ख़ास मुलाजिम था और उसके हर जायज़ और नाजायज़ काम में वो उसके साथ साथ था। ये अजीमुश्शान कोठी हमरान आलम शाह की ज़ाती कोठी थी, जहां वो हर रात एक नई लड़की को उसकी बाहों में देखता, जहां शराब पानी की जगह इस्तेमाल होती थी और इंजॉयमेंट के नाम पर रोज़ लड़कियां और लड़के मिलकर वो उधम मचाते कि ना लड़कियों को अपनी निस्वानियत के ज़िया का एहसास होता और ना लड़कों की हवस ख़त्म होती। वो उसे हराम और हलाल में क्या फ़र्क बताता कि उसने तो यहाँ आज तक हराम से हटकर कोई दूसरा काम ना होते देखा था। औरत और मर्द में कायम करदा कौन कौन सी हुदूद उसे गिनवाता कि यहाँ तो औरत ख़ुद उसके हाथ में खिलौना बन जाती थी। शुरू शुरू में वो ये सब देखकर हैरान होता था, लेकिन अब तो वो ख़ुद भूल गया था औरत की इज़्ज़त और उसके वक़ार को। वो इस शहर में अपने बूढ़े माँ बाप की खातिर रोज़ी की तलाश में आया था, लेकिन वो यहाँ की रंगीनियों में ऐसा खोया कि महीने के महीने पैसे भिजवा देने के अलावा वो उनको बिल्कुल भूल गया और वो उसकी राह देखते देखते मनो मिट्टी तले जा सोए।
फिर उसे हमरान आलम मिल गया और उसके साथ वो भी गुनाह के दलदल में धंसता चला गया। माँ बाप का बचपन और लड़कपन में पढ़ाया गया सबक, उनकी नेकी और रास्तबाजी सब कुछ उसके जहन से महू हो गए। पानी पी लें साहब। उसने एक दफ़ा फिर उसे पुकारा, लेकिन उसने पानी मुंह से लगाने के बजाय हाथ मारकर गिरा दिया। नहीं, मैं नहीं पीऊँगा। हो सकता है ये भी हराम हो। मुझे तो कभी किसी ने नहीं बताया कि कौन सी चीज़ हराम है। मैंने जो मांगा मेरे माँ बाप ने मेरे सामने रख दिया। जिस चीज़ की तरफ उंगली उठाई वो मेरी ख्वाहिश करने से पहले मुझे मिल गई। मैंने जो कहा उन्होंने मुझे कभी नहीं टोका कि तुम गलत कर रहे हो। मैं जो कुछ करता गया वो सब उनकी नज़रों में काबिल फ़ख्र था। मैंने अलग रहने की ख्वाहिश की तो मामा पापा ने बिना किसी पसो पेश के मेरे लिए ये महल खड़ा कर दिया। मेरे बाप, मेरी माँ, मेरी बहनों की दोस्तियों में भी मर्द और औरत का फ़र्क नहीं आया, तो मैं उन सबसे छोटा होते हुए कैसे इस फ़र्क को कैसे जान सकता था। नहीं साहब, ये पानी हराम नहीं है। उसने बेयकीन नज़रों से शेरदार की जानिब देखा और पानी का गिलास होंठों से लगा लिया। और फिर तो शेरदार को उसे हर चीज़ खिलाने से पहले बाकायदा हलाल और हराम की तशरीह करनी पड़ती। आज तीसरे रोज़ भी वो अपने कमरे से बाहर नहीं निकला था। मोबाइल ऑफ और टेलीफोन के तार उसने खुद ही जुनूनी अंदाज में खींच दिए कि आने वाली फ़ोन कॉल्स में लड़कियों का उससे मिलने का इसरार था। शेरदार, शेरदार, वो निस्वानी पुकार पर चौंक कर बाहर भागा। ज, जी मैडम। वो भागकर जाते ही उनके सामने हाथ बांधकर मौदब खड़ा हो गया। कहाँ मरे हुए हो? फ़ोन को क्या तकलीफ़ हुई है और मानी का सेल भी ऑफ है, कहाँ है वो? उनके तेवर खड़े थे। वो वो अपने कमरे में है जी। वो नज़रें झुकाए खड़ा था। वो अपनी बड़ी बेगम की बारीक सी रेशमी साड़ी के मुख्तसर तरीन ब्लाउज़ में से झांकते बदन पर नज़रें जमाने की गुस्ताखी नहीं कर सकता था। वो दो बेटियां ब्याहने के बाद पच्चीस साला भरपूर जवान बेटे की मां होने के बावजूद कहीं से भी पैंतीस से ऊपर की ना लगती थी। उनके अंग अंग में जवानी भरी थी। सजने संवरने और ख़ुद को नुमाया करने का तरीका उन्हें बिल्कुल यंग लेडीज ज़ाहिर करता था। जवान मर्द आज भी उन्हें देखकर आहें भरते थे। वो बड़ी नज़ाकत से टिक टिक करती अंदर बढ़ गईं तो वो उनके पीछे भागा।
वो मैडम साहब की तबीयत ठीक नहीं कुछ दिनों से। क्या हुआ है उसे? किसी डॉक्टर को चेक करवाया? और तुम मुझे फ़ोन करके इत्तला नहीं कर सकते थे? वो ज़ोर ज़ोर से बोलती चलती जा रही थी। वो मैडम साहब जी सो रहे हैं। वो उनके साथ चल रहा था और चाहता था कि वो उसके कमरे में ना जाएं। वो अपने कमरे में ज़रूर था, लेकिन बेड के बजाय आज उसका बिस्तर कालीन था, जहां वो बिना गद्दे और तकिए के लेटा रहता। शेरदार, मुझे ऐसा लगता है जैसे इस बिस्तर पर बड़े बड़े नोकीले खंजर गड़े हों, जो मेरे जिस्म में पैवस्त होकर आर पार हो गए हैं। मुझे बहुत तकलीफ़ होती है यहाँ लेटते हुए। उसने खौफजदा अंदाज में उसे अपने एहसासात बताए थे। वो ख़ुद हैरान था कि ये अचानक हमरान आलम गिरदेज़ी जैसे बंदे को, जो हर किसी को अपने जूते की नोक पर रखता था, क्या हो गया। ये सारी सूरत हाल उसकी समझ से बालातर थी। आज तीन दिन हो गए थे उसे इस परेशान कुन सूरत हाल से नबर्द आजमा होते हुए, और वो जानता था कि अगर मैडम ने उन्हें इस हालत में देख लिया तो उसकी शामत आ जाएगी। और फिर ऐसा ही हुआ। उन्होंने जैसे ही दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखकर खोला, एक झटका लगा था उन्हें। वो सर के नीचे हाथ रखे चित लेटा छत पर निगाहें जमाए हुए था। वो बिजली किसी तेज़ी से आगे बढ़ी थी। मानी, यहाँ क्यों लेटे हो? क्या हुआ है तुम्हें? उनके लहजे में तशवीश के बजाय हैरानी और सख्ती थी। वो निगाहों में बेगानापन लिए उन्हें देखे गया और फिर कितने ही साइकेट्रिस्ट नाकाम हो गए उसकी जहनी रूह को बदलने में। वो खाली खाली नज़रों से उन्हें देखे जाता और फिर नफ़ी में सर हिला देता। नहीं, तुम्हारे पास मेरा इलाज नहीं है। वो मुल्क के नामी गिरामी और माने हुए साइकेट्रिस्ट से कहकर जैसे उनके मुंह पर तमाचा खींच मारता। क्या तुम बता सकते हो खुदा की हकीकत क्या है, गुनाह और सवाब क्या है? अल्लाह और उसके नबी ने औरत और मर्द के लिए क्या अहकाम सादिर किए हैं? नहीं, तुम नहीं बता सकते। मैं पागल नहीं हूँ, सिर्फ राह से भटका हुआ मुसाफिर हूँ। मुझे कोई राह दिखाई नहीं देती। और वो माहिर नफ्सियात सब कुछ जानते बूझते भी उसके पेरेंट से ये ना कह सके कि वो उसे साइकेट्रिस्ट की नहीं किसी आलिम दीन की ज़रूरत है।
ऐसा कहकर उन्हें उनके अताब का निशाना नहीं बनना था कि वो मगरबी तर्ज ज़िंदगी के दिलदारा महज नाम के ही मुसलमान थे। इस्लामी और मशरक़ी तर्ज ज़िंदगी उन्हें किसी गाली की मानिंद लगती। वो अपना बहुत कम वक्त पाकिस्तान में गुजारते थे। हमरान बेटा, बहुत हो चुका, अब बस करो। अब मैं मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। क्या चाहते हो तुम? कुछ तो फूटो मुँह से। अपना प्रॉब्लम बताओ, हमारे साथ शेयर करो। ये क्या तुमने ऊल जलूल हुलिया बना रखा है? अपना हुलिया दुरुस्त करो और जाकर अपना ऑफिस संभालो। मैं अकेला क्या क्या देखूं? जानते हो तुम्हारी इस लापरवाही की वजह से कंपनी को कितना खसारा हो रहा है, कारोबार को कितना बड़ा नुकसान पहुंच रहा है। फैक्ट्रियों की जानिब ध्यान देता हूं तो कंपनी की साख बिगड़ने लगती है। कंपनी को देखता हूं तो फैक्ट्रियों की तरफ से नुकसान उठाना पड़ता है। मीरान आलम गर्देज़ी दो महीनों में ही बौखला गए थे। वो कि जिसने बिजनेस का आधे से ज़्यादा बोझ अपने कंधों पर उठा रखा था, अब खुद से भी बेनियाज था। हलक से उतरता निवाला उसे जहर की मानिंद लग रहा था। वो खामोश बैठा न जाने उनकी आवाज़ सुन भी रहा था या नहीं। मैं तुमसे कुछ कह रहा हूँ हमरान। वो फट पड़े तो उसने धीरे से सर उठाकर देखा। आपने मुझसे कुछ कहा? वो इसके सवाल पर हैरत से आंखें फाड़े उसे देखने लगे। खाना खाया मिसेस आलम? मिसेस आलम की कैफियत भी उनसे मुख्तलिफ न थी। क्या ये उनका वही बेटा था जो ज़रा सी सरजनिश पर भड़क उठता था? एक ज़रा सी खिलाफ मिजाज बात उसे आग बगोला कर देती थी। ज़रा सी हबिया पर वो आसमान सर पर उठा लेता और अब अब क्या हो गया था उसे? इन दो महीनों में उन्होंने क्या क्या पापड़ ना बेले थे उसे होश की दुनिया में लाने के लिए, लेकिन वो उनके सामने एक लफ्ज़ तक ना कहता। लेकिन वो उनके सामने एक लफ्ज़ तक ना कहता था। ना जाने कैसी गिरा लग गई थी उसके दिमाग में, जो कि खुलने का नाम ना लेती थी। वो अभी तक उसका असल मसला ना जान पाए थे। वो उन्हें इस तरह देखता पाकर खामोशी से उठ गया और वो परेशानी से उसे जाता देखते रह गए। छोड़ दो मुझे, खुदा के लिए छोड़ दो, मुझे जाने दो, प्लीज़ मुझे जाने दो। जैसे ही दो हाथों ने उसे दबोच कर खुद से चिमटा लिया, वो चीख मार कर उठ बैठी। पसीने से तर उसका वजूद हौले हौले लरज़ रहा था और वो खौफजदा हिरनी की मानिंद अपनी दाएं बाएं देख रही थी। उसकी सांसें ऐसे चल रही थी जैसे वो बड़ी दूर से भागती हुई आई हो। एनी, क्या हुआ एनी? उसकी चीख सुनकर आपा के साथ घर के बाकी अफराद भी दौड़े चले आए। क्या हुआ है मेरे बच्चे को? क्या ख्वाब में डर गया मेरा बच्चा? वो बाबा की लाडली थी। उसने धीरे धीरे पलकें वां की तो बाबा के मुशफ़िक तीरे से मुशफ़िक चेहरे को ख़ुद पर झुके पाया। उस वक्त सारा घर रमज़ानुल मुबारक के पहले रोज़े की सहरी के लिए उठा हुआ था, लेकिन उसकी तबीयत की ख़राबी के बायस अभी तक उसे किसी ने ना जगाया था। बाबा भी दूसरी तरफ उसके सिरहाने आ बैठे थे। आप तो मेरे शेर बैठे हैं, फिर क्यों डर गया मेरा बच्चा? वो उठ बैठी तो माँ जी ने उसका सिरकता हुआ दुपट्टा उसके सर पर सही किया।
यहाँ पर ये पार्ट इख्तिताम को पहुँचा। मज़ीद पार्ट सुनने के लिए उर्दू नॉवेल्स अवर प्राइड को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करना मत भूलिएगा।